C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय सात। इसका शीर्षक है हाशियाकरण की समझ। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय सात, पृष्ठ अठहत्तर, इकाई चार। इस पृष्ठ पर महिलाओं को न्याय दिलाने के मुद्दे पर कई महिलाएँ प्रदर्शन करती हुई एक चित्र में देखी जा सकती हैं। पृष्ठ उनासी, शिक्षकों के लिए समानता एक मूल्य भी है और अधिकार भी। इसे हमने सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन किताब की श्रृंखला में समझने का प्रयास किया है। इन सालों के दौरान हमने समानता की अवधारणात्मक समझदारी को और पुख्ता बनाया है। हमने औपचारिक समानता और वस्तुगत समानता के बीच फ़र्क स्पष्ट करते हुए वस्तुगत समानता की दिशा में बढ़ने की ज़रूरत को समझा है। कक्षा सात की पुस्तक में दी गई कांता की कहानी इस बात का उदाहरण है। हमने इस बात को भी रेखांकित किया कि समानता को समझने के लिए असमानता के अनुभव और उसकी अभिव्यक्ति पर ध्यान देना भी ज़रूरी होता है। इस प्रकार हमने डॉक्टर अंबेडकर और ओम प्रकाश वाल्मीकि के बचपन के अनुभवों के माध्यम से भेदभाव और असमानता के आपसी संबंधों की पड़ताल की है। संसाधनों तक पहुँच असमानता के कारण किस तरह प्रभावित होती है, इस बात को हमने शिक्षा तक महिलाओं की पहुँच के उदाहरण से समझने का प्रयास किया है। रससुंदरी देवी और रुकैया बेगम के लेखन से हमें अंदाज़ा मिलता है कि इस अवरोध को दूर करने के लिए औरतें किस तरह संघर्ष करती हैं। हमने संविधान में दिए गए मूल अधिकार का बार-बार ज़िक्र किया है। इनके माध्यम से हम इस बात पर ज़ोर देना चाहते हैं कि समानता तथा प्रतिष्ठा का विचार भारत में लोकतंत्र के संचालन के लिए महत्वपूर्ण है। इस इकाई में हाशियाकरण या मुख्य धारा से अलग थलग पड़ जाने की अवधारणा के ज़रिए इस बात पर और बारीकी से ध्यान दिया गया है कि असमानता से विभिन्न समूहों और समुदायों पर किस तरह के असर पड़ते हैं। इस इकाई में आदिवासी, मुसलमान और दलित इन तीन समूहों पर खास ध्यान दिया गया है। इन तीन समूहों को इसलिए चुना गया क्योंकि इन तीनों समूहों के हाशियाकरण के कारण अलग-अलग हैं और कई बार उन्हें ये हाशियाकरण अलग-अलग रूपों में अनुभव होता है।
इस इकाई को पढ़ाते हुए ये चेष्टा होनी चाहिए कि विद्यार्थियों को उन कारकों को पहचानने में मदद मिले जो हाशियाकरण को बढ़ाने में योगदान देते हैं। साथ ही विद्यार्थियों को हाशिए पर डाल दिए गए तबकों को पहचानने और उनके दर्द को समझने के भी योग्य बनाया जाना चाहिए। आपको चाहिए कि आप बच्चों को अपने इलाके में इन हाशियाई समुदायों को पहचानने में मदद दें। अध्याय सात में हम आदिवासी और मुस्लिम समुदायों के अनुभवों पर ध्यान देंगे। अध्याय आठ में इस बात पर चर्चा की गई है कि सरकार और स्वयं इन समूहों ने विभिन्न संघर्षों के ज़रिए अपने हाशियाकरण को दूर करने के लिए किस तरह कोशिशें की हैं। सरकार इस स्थिति से निपटने के लिए कानून बनाती है और इन समुदायों को लाभ पहुँचाने के लिए कई नीतियाँ और योजनाएँ लागू करती है। इस इकाई में हमने आंकड़ों, कविताओं, चित्रकथा पट्ट, केस स्टडी इत्यादि कई तरह के शैक्षणिक साधनों का इस्तेमाल किया है। आदिवासी अपने जीवन में हाशियाकरण की प्रक्रियाओं को किस तरह महसूस करते हैं, इस पर चर्चा करने के लिए चित्रकथा पट्ट का इस्तेमाल करें। दलितों से संबंधित केस स्टडी के सहारे आप इस कानून की अहमियत पर चर्चा कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि इस कानून से मौलिक अधिकारों के प्रति संविधान की प्रतिबद्धता किस तरह प्रतिबिंबित होती है। मुस्लिम समुदाय की स्थिति को समझने के लिए हमने आंकड़ों, एक चिट्ठी और एक केस स्टडी का इस्तेमाल किया है, जिनका कक्षा में विश्लेषण किया जा सकता है। इस इकाई में समाज विज्ञान और भाषा की पाठ्यपुस्तकों के बीच खींची विभाजन रेखाओं को तोड़ने के लिए गीतों और कविताओं का इस्तेमाल किया गया है। इस बहाने हम ये भी कहना चाहते हैं कि विभिन्न समुदायों की रोज़ाना की ज़िंदगी में इस तरह का फ़र्क नहीं होता। वैसे भी न्याय के संघर्षों ने ऐसे अनेक अविस्मरणीय गीतों और कविताओं को जन्म दिया है, जिन्हें पाठ्यपुस्तकों में प्रायः जगह नहीं मिल पाती। इस अध्याय में कई ऐसे मुद्दे हैं जो कक्षा के भीतर तीखी बहस खड़ी कर सकते हैं। बच्चे इन मुद्दों से अवगत भी हैं, लिहाजा हमें इन बातों पर चर्चा करने के परिपक्व और संतुलित रास्ते ढूँढने होंगे। आपको ये सुनिश्चित करने के लिए इन चर्चाओं में अहम भूमिका निभानी है कि कोई भी बच्चा या बच्चों का समूह भेदभाव का शिकार महसूस न करे। किसी को मज़ाक का पात्र बनने या चर्चाओं में अप्रासंगिक हो जाने का बोध न हो। पृष्ठ 80 सामाजिक रूप से हाशिए पर होने का क्या मतलब होता है? आप कॉपियों के जिन पन्नों पर लिखते हैं, उनकी बाईं ओर खाली जगह होती है, जहाँ आमतौर पर लिखा नहीं जाता है। उसे पन्ने का हाशिया कहा जाता है। कुछ ऐसा ही समाज में भी होता है। हाशियाई का मतलब होता है कि जिसे किनारे या हाशिए पर ढकेल दिया गया हो। ऐसे में वो व्यक्ति चीज़ों के केंद्र में नहीं रहता। ये एक ऐसी चीज़ है जिसको आपने अपनी कक्षा या खेल के मैदान में भी कभी ना कभी महसूस किया होगा। अगर आप अपनी कक्षा के ज़्यादातर बच्चों जैसे नहीं हैं, यानी अगर संगीत या फ़िल्मों में आपकी रुचि अलग तरह की है, अगर आपका बोलने का ढंग औरों से अलग है, अगर आप औरों की तरह गपशप में ज़्यादा मज़ा नहीं लेते, अगर आप वो खेल नहीं खेलते जो ज़्यादातर बच्चे खेलना चाहते हैं, अगर आपका पहनावा अलग तरह का है, तो इस बात की गुंजाइश बढ़ जाएगी कि आपके संगी साथी आपको अपने बीच का या अपने बीच की नहीं मानेंगे। इस तरह आप अक्सर ये महसूस करते हैं कि आप औरों से अलग हैं, गोया आपकी कही बात, आपके एहसास, आपकी सोच और आपका व्यवहार सही नहीं है या औरों को पसंद नहीं है। कक्षा की तरह समाज में भी ऐसे समूह या समुदाय हो सकते हैं जिन्हें इस तरह की बेदखली का एहसास रहता है। उनके हाशियाकरण की वजह यह हो सकती है कि वे एक अलग भाषा बोलते हैं, अलग रीति रिवाज अपनाते हैं या बहुसंख्यक समुदाय के मुकाबले किसी दूसरे धर्म के हैं। वे अपनी गरीबी के कारण सामाजिक हैसियत में कमतर माने जाने की वजह से और शेष लोगों के मुकाबले कमतर मनुष्य के रूप में देखे जाने की वजह से खुद को हाशिए पर महसूस करते हैं। कई बार हाशियाई समूहों को लोग दुश्मनी और डर के भाव से भी देखते हैं। फासले और अलग थलग किए जाने का ये एहसास समुदायों को संसाधनों और मौकों का फ़ायदा उठाने से रोक देता है। फलस्वरूप हाशियाई समुदाय अपने अधिकारों के लिए आवाज़ उठाने में चूक जाते हैं। उन्हें समाज के ऐसे ताकतवर और वर्चस्वशाली तबकों के मुकाबले शक्तिहीनता और पराजय का एहसास रहता है, जिनके पास ज़मीन है, धन दौलत है, जो ज़्यादा पढ़े लिखे और राजनीतिक रूप से ज़्यादा ताकतवर हैं। इसका मतलब यह है कि हाशियाकरण किसी एक ही दायरे में महसूस नहीं होता। आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सभी दायरे समाज के कुछ तबकों को हाशियाई महसूस करने के लिए विवश करते हैं।
इस अध्याय में आप दो ऐसे समुदायों के बारे में पढ़ेंगे जिन्हें आज भारत में सामाजिक रूप से हाशिए पर माना जाता है। पृष्ठ इक्यासी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में लिखा गया है, आदिवासी और हाशियाकरण। इस पृष्ठ पर चित्रों के माध्यम से आदिवासियों के बारे में जानकारी दी गई है। बाईं ओर सबसे ऊपर जो चित्र दिखाया गया है, उसमें सबसे ऊपर लिखा है, दिल्ली में एक आदिवासी परिवार। उसके नीचे लिखा है, सोमा और हेलेन अपने दादाजी के साथ बैठकर टेलीविज़न पर गणतंत्र दिवस की परेड देख रही हैं। परेड देखते हुए सोमा कहती है, अरे देखो, आदिवासियों की नाव। हेलेन कहती है, दादू, वे आदिवासियों को हमेशा नाचते गाते ही क्यों दिखाते हैं? दाईं ओर इसके बगल वाले चित्र में दादू, सोमा और हेलेन चाय पीते हुए आपस में बातचीत करते हुए दिखाए गए हैं। सोमा कहती है, हाँ, क्या हमारे बारे में वो और कुछ भी नहीं जानते? दादाजी उत्तर देते हुए कहते हैं, सही कहा तुमने, आदिवासियों की दुनिया बहुत समृद्ध है, ज़्यादातर लोगों को इस बात का कुछ पता ही नहीं है। इस पृष्ठ पर बीच में बाईं ओर दादाजी का चित्र दिखाया गया है। दादाजी कह रहे हैं, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो उड़ीसा में हमारा गाँव बहुत खूबसूरत हुआ करता था। हमें अपनी ज़रूरत की सारी चीज़ें अपनी ज़मीन और जंगलों से मिल जाती थीं। हम भी अपनी धरती, जंगलों और नदियों की बहुत कदर करते थे। इसके बगल वाले चित्र में दादाजी कहते हुए देखे जा सकते हैं। तभी अचानक हमें बताया गया कि ये जंगल हमारे नहीं हैं। वन विभाग के अफसरों और ठेकेदारों ने बहुत सारा जंगल साफ़ कर डाला। अगर हम जंगलों को बचाते तो वे हमारी पिटाई करते थे। हमें अदालत में घसीटा जाता था। वहाँ ना तो हमें वकील मिलता था और ना हम अपना मुकदमा खुद लड़ सकते थे। इस चित्र में जंगल कटाई का दृश्य भी दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे दिखाए गए चित्र में सोमा अपने दादाजी से प्रश्न पूछ रही है, तो फिर आपने अपनी जान कैसे बचाई?
उत्तर देते हुए दादाजी कहते हैं, हम में से बहुत सारे लोगों को अपने घर बार छोड़ने पड़े। आसपास के कस्बों में जो काम धंधे समय समय पर मिल जाते, हम उन्हें करने लगे। इस चित्र में सड़क बनाने की गतिविधि भी दिखाई गई है। इसके बगल वाले चित्र में दादाजी चाय पीते हुए अपनी पोतियों से बात करते हुए दिखाए गए हैं। वे कहते हैं, फिर अफसर आए। उन्होंने कहा कि हमारी ज़मीन के नीचे लोहे के भंडार हैं। वे उसे निकालना चाहते थे। उन्होंने बड़े बड़े वादे किए। कहते थे कि अगर हम अपनी ज़मीन उन्हें बेच दें तो वे हमें नौकरी व पैसा देंगे। कुछ गाँव वाले तो बहुत खुश हुए। कुछ को लगता था कि इससे हमारी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। कुछ ने तो कागजों पर अंगूठे के निशान भी लगा दिए। उन्हें पता ही नहीं था कि अंगूठे का निशान लगाकर वे अपनी ज़मीन बेच रहे हैं। मुट्ठी भर लोगों को उन्होंने छोटी मोटी नौकरी पर रख लिया, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने अपनी जमीनें नहीं बेची। इस चित्र में नीचे एक अफसर प्रसन्न मुद्रा में आदिवासी भूमि अधिग्रहण की फ़ाइल को सभी को दिखाता हुआ नज़र आ रहा है और बाकी आदिवासी लोग उसे आश्चर्यचकित होकर देख रहे हैं। पृष्ठ बयासी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर दादाजी अपनी बात कहते हुए नज़र आ रहे हैं। वे कहते हैं, तब उन्होंने हमारे साथ मारपीट शुरू कर दी। वे हमें तरह तरह से धमकाने लगे। आखिरकार उन्होंने सबको अपने पुरखों की ज़मीन बेचने और छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया। हमारी पूरी जीवन शैली का रातों रात नामो निशान गायब हो गया। इस चित्र में नीचे आदिवासियों के साथ मारपीट का दृश्य दिखाया गया है। इसके बगल वाले दृश्य में दादू अपनी बात कहते हुए नज़र आ रहे हैं और उसके उत्तर में सोमा कहती है, ओ दादू, और हमारी ज़मीन उसका? उत्तर में दादू कहते हैं, तीस एकड़ ज़मीन के बदले ठेकेदार से हमें बस थोड़ा सा पैसा मिला। मैं अपने ज़्यादातर दोस्तों से उसके बाद फिर कभी नहीं मिल पाया। इस चित्र में नीचे आदिवासियों का अपने गाँव से पलायन दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर बीच में बाईं ओर दादू अपनी बात कहते हुए नज़र आ रहे हैं। वे कहते हैं, शहर में वो पैसे मुश्किल से थोड़े दिन चले। हमारे पास रोजी रोटी का कोई साधन नहीं बचा था। हम सब किराए पर एक कमरे के मकान में रहने लगे। अपनी बेखौफ ज़िंदगी और उस खुले माहौल की हमें बहुत याद आती थी।
इस चित्र में नीचे गाँव के दृश्य को फिर से दिखाया गया है। इसके बगल वाले दृश्य में दादू अपनी बात को कहते हुए दिखाए गए हैं। वे कहते हैं, कुछ साल बाद तुम्हारे पिताजी को दिल्ली में नौकरी मिल गई और हम यहाँ चले आए। वे बड़े कठिनाई भरे दिन थे, इसलिए तुम दोनों को भी हम कई साल तक स्कूल नहीं भेज पाए। इस चित्र में नीचे दिल्ली की कुतुब मीनार का दृश्य दिखाया गया है। उसके सामने दादू अपने पुत्र और पुत्रवधू के साथ चलते हुए नज़र आ रहे हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे टेलीविज़न के सामने सोमा और हेलेन अपने दादू के साथ बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। दादू के हाथ में चाय का कप है। सोमा कहती है, मुझे स्कूल जाने से नफरत थी। हम पढ़ाई में इतने पीछे थे कि सारे बच्चे हमारा मज़ाक उड़ाते थे। हम घर में संथाली भाषा बोलते थे, इसलिए हिंदी में बात ही नहीं कर पाते थे। हेलन कहती है, लेकिन अब हमारे कुछ दोस्त बन गए हैं, मैं थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी भी बोल लेती हूँ। इसके बगल वाले दृश्य में सोमा कहती है, काश मैं अपने दोस्तों को अपना गाँव बर्बाद होने से पहले दिखा सकती। उसे उत्तर देते हुए दादू कहते हैं, तुम लोग अभी भी उन्हें अपने गाँव के बारे में बता सकती हो, इससे वे काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। हेलेन कहती है, एक दिन मैं अपनी यानी आदिवासियों की कहानी पर एक फ़िल्म बनाऊँगी। पृष्ठ तिरासी। अभी आपने पढ़ा कि किस तरह दादू को उड़ीसा का अपना गाँव छोड़ना पड़ा। दादू की कहानी हमारे देश के लाखों आदिवासियों की कहानी से मिलती जुलती है। इस समुदाय के हाशियाकरण के बारे में आप इस अध्याय में और विस्तार से पढ़ेंगे। आदिवासी कौन लोग हैं? आदिवासी शब्द का मतलब होता है मूल निवासी। ये ऐसे समुदाय हैं जो जंगलों के साथ जीते आए हैं और आज भी उसी तरह जी रहे हैं। भारत की लगभग आठ प्रतिशत आबादी आदिवासियों की है। देश के बहुत सारे महत्वपूर्ण खनन एवं औद्योगिक क्षेत्र आदिवासी इलाकों में हैं। जमशेदपुर, राउरकेला, बोकारो, भिलाई का नाम आपने सुना होगा। आदिवासियों की सारी आबादी एक जैसी नहीं है। भारत में 500 से ज़्यादा तरह के आदिवासी समूह हैं।
छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल तथा उत्तर पूर्व के अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एवं त्रिपुरा आदि राज्यों में आदिवासियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। अकेले उड़ीसा में ही साठ से ज़्यादा अलग अलग जनजातीय समूह रहते हैं। आदिवासी समाज औरों से बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं, क्योंकि उनके भीतर ऊंच नीच का फ़र्क बहुत कम होता है। इसी वजह से ये समुदाय जाति वर्ण पर आधारित समुदायों या राजाओं के शासन में रहने वाले समुदायों से बिल्कुल अलग होते हैं। आदिवासियों के बहुत सारे जनजातीय धर्म होते हैं। उनके धर्म इस्लाम, हिंदू, ईसाई आदि धर्मों से बिल्कुल अलग हैं। वे अक्सर अपने पुरखों की, गाँव और प्रकृति की उपासना करते हैं। प्रकृति से जुड़ी आत्माओं में पर्वत, नदी, पशु आदि की आत्माएँ हैं। वे विभिन्न स्थानों से जुड़ी होती हैं और इनका वहीं निवास माना जाता है। ग्राम आत्माओं की अक्सर गाँव की सीमा के भीतर निर्धारित पवित्र लता कुंजों में पूजा की जाती है, जबकि पुरखों की उपासना घर में ही की जाती है। आदिवासी अपने आसपास के बौद्ध और ईसाई आदि धर्मों व शाक्त, वैष्णव, भक्ति आदि पंथों से भी प्रभावित होते रहे हैं। लेकिन ये भी सच है कि आदिवासियों के धर्मों का आसपास के साम्राज्यों में प्रचलित प्रभुत्वशाली धर्मों पर भी असर पड़ता रहा है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में आपको महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, कम से कम तीन कारण बताइए कि विभिन्न समूह हाशिए पर क्यों चले जाते हैं। इसके नीचे लिखा है, दादू को उड़ीसा का अपना गाँव क्यों छोड़ना पड़ा? इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में गुलाबी रंग के बक्सों में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। ऊपर के बक्से में लिखा गया है, आदिवासियों को जनजाति भी कहा जाता है। इसके नीचे वाले गुलाबी रंग के बक्से में लिखा गया है, शायद आपने अनुसूचित जनजाति शब्द सुना होगा। सरकारी दस्तावेजों में आदिवासियों के लिए इसी शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। आदिवासी समुदायों की एक सरकारी सूची भी बनाई गई है। अनुसूचित जनजातियों को कई बार अनुसूचित जातियों के साथ मिलाकर भी देखा जाता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे नीले रंग के अक्षरों में आपको महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है।
लिखा गया है, आपके शहर या गाँव में कौन से समूह हाशिए पर हैं, चर्चा करें। क्या आप अपने राज्य के किसी जनजातीय समुदाय का नाम बता सकते हैं? वो समुदाय कौन सी भाषा बोलता है? क्या वे जंगलों के आसपास रहते हैं? क्या वे काम की तलाश में दूसरे इलाकों में जाते हैं? पृष्ठ चौरासी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर दो चित्र दिखाए गए हैं। इन दोनों चित्रों के नीचे लिखा गया है, ये परंपरागत पोशाकों में सजे धजे जनजातीय समुदायों की तस्वीरें हैं। आमतौर पर आदिवासियों को इन्हीं रूपों में पेश किया जाता है। इसके आधार पर हमें ये गलतफहमी हो जाती है कि आदिवासी रंग बिरंगे और पिछड़े लोग होते हैं। उड़ीसा का जगन्नाथ पंथ और बंगाल व असम की शक्ति एवं तांत्रिक परंपराएँ इसी के उदाहरण हैं। 19वीं सदी में बहुत सारे आदिवासियों ने ईसाई धर्म अपनाया, जो आधुनिक आदिवासी इतिहास में एक महत्वपूर्ण धर्म बन गया है। आदिवासियों की अपनी भाषाएँ रही हैं। उनमें से ज़्यादातर संस्कृत से बिल्कुल अलग और संभवतः उतनी ही पुरानी हैं। इन भाषाओं ने बांग्ला जैसी मुख्य धारा की भारतीय भाषाओं को गहरे तौर पर प्रभावित किया है। इनमें संथाली बोलने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है। उनकी अपनी पत्र पत्रिकाएँ निकलती हैं। इंटरनेट पर भी उनकी पत्रिकाएँ मौजूद हैं। आदिवासी और प्रचलित छवियाँ। हमारे देश में आदिवासियों को एक खास तरह से पेश किया जाता रहा है। स्कूलों के उत्सवों, सरकारी कार्यक्रमों या किताबों व फ़िल्मों में उन्हें सदा एक रूप में ही पेश किया जाता है। वे रंग बिरंगे कपड़े पहने, सिर पर मुकुट लगाए और हमेशा नाचते गाते दिखाई देते हैं। इसके अलावा हम उनकी ज़िंदगी की सच्चाइयों के बारे में बहुत कम जानते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोग इस गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं कि उनका जीवन बहुत आकर्षक, पुराने किस्म का और पिछड़ा हुआ है। आदिवासियों पर यह आरोप भी लगाया जाता है कि वे आगे नहीं बढ़ना चाहते। बहुत सारे लोग पहले ही मान लेते हैं कि वे बदलाव या नए विचारों से दूर रहना चाहते हैं। कक्षा छह की किताब में आपने पढ़ा था कि खास समुदायों को बनी बनाई छवियों में देखते चले जाने की वजह से इस तरह के समुदायों के साथ अक्सर कितना भेदभाव होने लगता है।
आदिवासी और विकास। जैसा कि आपने इतिहास की अपनी पाठ्यपुस्तक में पढ़ा है, भारत में तमाम साम्राज्यों और सभ्यताओं के विकास में जंगलों का बहुत गहरा महत्व रहा है। लोहे, तांबे, सोने व चांदी के अयस्क, कोयले और हीरे, कीमती इमारती लकड़ी, ज़्यादातर जड़ी बूटियाँ और पशु उत्पाद जैसे मोम, लाख, शहद और स्वयं जानवर जैसे हाथी, जो कि शाही सेनाओं का मुख्य आधार रहा है, ये सभी जंगलों से ही मिलते हैं। इसके अलावा जीवन के आगे बढ़ते रहने में जंगल का बड़ा योगदान रहा है। इन्हीं जंगलों से बहुत सारी नदियों को लगातार पानी मिलता रहा है। अब समझ में आ रहा है कि ये जंगल हमारी हवा और पानी की उपलब्धता और गुणवत्ता को भी गहरे तौर पर प्रभावित करते हैं। पृष्ठ पिचासी। उन्नीसवीं सदी के आखिर तक हमारे देश का बड़ा हिस्सा जंगलों से ढका हुआ था और कम से कम 19वीं सदी के मध्य तक तो इन विशाल भूखंडों का आदिवासियों के पास ज़बरदस्त ज्ञान था। इन इलाकों में उनकी गहरी पैठ थी, उनका जंगलों पर पूरा नियंत्रण भी था। इसीलिए आदिवासी समुदाय बड़ी बड़ी रियासतों और रजवाड़ों के अधीन नहीं रहे, बल्कि बहुत सारे राज्य वन संसाधनों के लिए आदिवासियों पर निर्भर रहते थे। ये तस्वीर आदिवासियों की प्रचलित छवि से बिल्कुल अलग है। आज उन्हें हाशिए और शक्तिहीन समुदाय के रूप में देखा जाता है। औपनिवेशिक शासन से पहले आदिवासी समुदाय शिकार और चीज़ें बीन कर आजीविका चलाते थे। वे एक जगह ठहर कर कम रहते थे। वे स्थानांतरित खेती के साथ साथ लंबे समय तक एक स्थान पर भी खेती करते थे। हालाँकि ये परंपराएँ अभी भी कायम हैं, लेकिन पिछले 200 सालों में आए आर्थिक बदलावों, वन नीतियों और राज्य व निजी उद्योगों के राजनीतिक दबाव की वजह से इन लोगों को बागानों, निर्माण स्थलों, उद्योगों और घरों में नौकरी करने के लिए ढकेला जा रहा है। इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि आज उनका वन क्षेत्रों पर कोई नियंत्रण नहीं है और न ही उन तक सीधी पहुँच है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, झारखंड और आसपास के इलाकों के आदिवासी 1830 के दशक से ही बहुत बड़ी संख्या में भारत और दुनिया के अन्य इलाकों जैसे मॉरिशस, कैरिबियन और यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया में जाते रहे हैं। भारत का चाय उद्योग असम में उनके श्रम के बूते ही अपने पैरों पर खड़ा हो पाया है। आज अकेले असम में सत्तर लाख आदिवासी हैं।
इस विस्थापन की कहानी भीषण कठिनाइयों, यातना, विरह और मौत की कहानी रही है। 19वीं सदी में ही इन पलायनों के कारण पाँच लाख आदिवासी मौत के मुँह में जा चुके थे। यहाँ दिया गया गीत आदिवासियों की आकांक्षाओं और असम में उनके वास्तविक हालात की बानगी पेश करता है। लिखा गया है, आओ मिनी असम चलें, हमारे देश में तो बहुत कष्ट हैं। असम की धरती पर मिनी हरियाली से भरे चाय के बागान हैं। सरदार कहता है, काम काम, बाबू कहता है, उन्हें पकड़ो और इधर लाओ। साहब कहता है, मैं तुम्हारी खाल उधेड़ दूँगा। हे जादूराम, तुमने हमें असम भेजकर बड़ा छल किया है। इसका स्रोत है Basu S Jharkhand movement, ethnicity culture and silence. इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर नीले रंग के अक्षरों में आपसे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए हैं। लिखा गया है, आज के भारत में कौन सी धातुएँ महत्वपूर्ण हैं, क्यों? वे धातुएँ कहाँ से हासिल होती हैं? क्या वहाँ आदिवासियों की आबादी है? ऐसे पाँच उत्पाद बताइए जो जंगल से मिलते हैं और जिनका आप घर में इस्तेमाल करते हैं। वनभूमि पर ये मांगें किन लोगों से की जा रही हैं? मकानों और रेलवे के निर्माण के लिए इमारती लकड़ी, खनन के लिए वनभूमि, गैर जनजातीय लोगों द्वारा कृषि के लिए वनभूमि का उपयोग, वन्यजीव अभ्यारण्यों के रूप में सरकार द्वारा आरक्षित ज़मीन। इन मांगों से जनजातीय समुदायों पर किस तरह असर पड़ता है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक अफसर आदिवासियों से काम लेता हुआ नज़र आ रहा है। इसी पृष्ठ पर सबसे नीचे नीले रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, इस कविता में क्या बताने का प्रयास किया जा रहा है? पृष्ठ छियासी। इस पृष्ठ में सबसे ऊपर खदान का दृश्य दिखाया गया है। इस चित्र के साथ ही इसके बारे में विवरण दिया गया है। लिखा गया है, यह फ़ोटो उड़ीसा के कालाहांडी ज़िले में स्थित न्यामगिरी पहाड़ी का है। ये डोंगरिया कोंड नामक आदिवासी समुदाय का इलाका है। न्यामगिरी इस समुदाय का पवित्र पर्वत है। एक बड़ी एल्यूमीनियम कंपनी यहाँ खान और शोधक संयंत्र यानी रिफाइनरी लगाना चाहती है। ये योजना इस आदिवासी समुदाय को विस्थापित कर देगी। इस समुदाय के लोगों ने इस प्रस्तावित योजना का जमकर विरोध किया है।
पर्यावरणवादी भी उनका समर्थन कर रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालय में कंपनी के खिलाफ मुकदमा भी चल रहा है। इस चित्र के नीचे लिखा गया है, इमारती लकड़ी और खेती व उद्योगों के लिए विशाल वन भूमियों को साफ़ किया जा चुका है। आदिवासियों के इलाकों में खनिज पदार्थों और अन्य प्राकृतिक संसाधनों की भी भरमार रही है। इसीलिए इन जमीनों को खनन और अन्य विशाल औद्योगिक परियोजनाओं के लिए बार बार छीना गया है। जनजातीय भूमि पर कब्जा करने के लिए ताकतवर गुटों ने हमेशा मिलकर काम किया है। काफ़ी बार उनकी ज़मीन जबरन छीनी गई है और निर्धारित प्रक्रियाओं का पालन बहुत कम किया गया है। सरकारी आंकड़ों से पता चलता है कि खनन और खनन परियोजनाओं के कारण विस्थापित होने वालों में 50 प्रतिशत से ज़्यादा केवल आदिवासी रहे हैं। आदिवासियों के बीच काम करने वाले संगठनों की एक ताज़ा सर्वेक्षण रिपोर्ट से पता चलता है कि आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और झारखंड में जो लोग विस्थापित हुए हैं, उनमें से उनासी प्रतिशत आदिवासी थे। उनकी बहुत सारी ज़मीन देश भर में बनाए गए सैकड़ों बांधों के जलाशयों में डूब चुकी है। पूर्वोत्तर भारत में उनकी ज़मीन लंबे समय से सशस्त्र बलों और उनके बीच चलने वाले टकरावों से बिंधी है। इसके अलावा भारत में 101 राष्ट्रीय पार्क चालीस हज़ार पाँच सौ चौसठ वर्ग किलोमीटर में और 543 वन्य जीव अभयारण्य एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर में हैं। ये ऐसे इलाके हैं जहाँ मूल रूप से आदिवासी रहा करते थे। अब उन्हें वहाँ से उजाड़ दिया गया है। अगर वे इन जंगलों में रहने की कोशिश करते हैं तो उन्हें घुसपैठिया कहा जाता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, आदिवासी लगभग दस हज़ार तरह के पौधों का इस्तेमाल करते हैं। उनमें से लगभग आठ हज़ार प्रजातियाँ दवाइयों के तौर पर 325 प्रजातियाँ कीटनाशकों के तौर पर 425 प्रजातियाँ गोंद, रेजिन और डाई के तौर पर और 550 प्रजातियाँ रेशों के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। इनमें से 3500 प्रजातियाँ भोजन के रूप में इस्तेमाल होती हैं। जब आदिवासी समुदाय वनभूमि पर अपना अधिकार खो देते हैं तो ये सारी ज्ञान संपदा भी खत्म हो जाती है। अपनी ज़मीन और जंगलों से बिछड़ने पर आदिवासी समुदाय आजीविका और भोजन के अपने मुख्य स्रोतों से वंचित हो जाते हैं। अपने परंपरागत निवास स्थानों के छिनते जाने की वजह से बहुत सारे आदिवासी काम की तलाश में शहरों का रुख कर रहे हैं। पृष्ठ सत्तासी।
वहाँ उन्हें छोटे मोटे उद्योगों, इमारतों या निर्माण स्थलों पर बहुत मामूली वेतन वाली नौकरियाँ करनी पड़ती हैं। इस तरह वे गरीबी और लाचारी के जाल में फंसते चले जाते हैं। ग्रामीण इलाकों में 45 प्रतिशत और शहरी इलाकों में 35 प्रतिशत आदिवासी समूह गरीबी की रेखा से नीचे गुजर बसर करते हैं। इसकी वजह से वे कई तरह के अभावों के शिकार हो जाते हैं। उनके बहुत सारे बच्चे कुपोषण के शिकार रहते हैं। आदिवासियों के बीच साक्षरता भी बहुत कम है। जब आदिवासियों को उनकी ज़मीन से हटाया जाता है तो उनकी आमदनी के स्रोत के अलावा और भी बहुत कुछ है जो हमेशा के लिए नष्ट हो जाता है। वे अपनी परंपराएँ और रीति रिवाज गंवा देते हैं, जो उनके जीने और अस्तित्व का स्रोत हैं। उड़ीसा में एक रिफाइनरी परियोजना के कारण विस्थापित हुए गोविंद मारन कहते हैं, उन्होंने हमारी खेती की ज़मीन छीन ली। बस थोड़े से मकान छोड़ दिए हैं। उन्होंने श्मशान भूमि, मंदिर, कुएँ, तालाब सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया है। अब हम कैसे जिएँगे? जैसा कि आप पढ़ चुके हैं, आदिवासी जीवन के आर्थिक और सामाजिक आयाम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एक दायरे में होने वाला विनाश दूसरे दायरे को भी प्रभावित करता है। उनके संसाधनों के लिए होने वाली छीना झपटी और विस्थापन की यह प्रक्रिया अक्सर दर्दनाक और हिंसक होती है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, आपकी राय में ये बात महत्वपूर्ण क्यों है कि आदिवासियों को भी उनके जंगलों और वनभूमि के इस्तेमाल से संबंधित फैसलों में अपनी बात कहने का मौका मिलना चाहिए? इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में शीर्षक लिखा गया है, अल्पसंख्यक और हाशियाकरण। इकाई एक में आपने पढ़ा था कि मौलिक अधिकारों के ज़रिए हमारा संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को सुरक्षा प्रदान करता है। आपकी राय में इन अल्पसंख्यक समुदायों को ये सुरक्षाएँ क्यों मुहैया कराई जा रही हैं? अल्पसंख्यक शब्द आमतौर पर ऐसे समुदायों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो संख्या की दृष्टि से बाकी आबादी के मुकाबले बहुत कम हैं।
लेकिन ये अवधारणा केवल संख्या के सवाल तक ही सीमित नहीं है। इसमें न केवल सत्ता और संसाधनों तक पहुँच जैसे मुद्दे जुड़े हुए हैं, बल्कि इसके सामाजिक व सांस्कृतिक आयाम भी होते हैं। जैसा कि आपने इकाई एक में पढ़ा था, भारतीय संविधान इस बात को मानता है कि बहुसंख्यक समुदाय की संस्कृति समाज और सरकार की अभिव्यक्ति को प्रभावित कर सकती है। ऐसी सूरत में छोटा आकार घाटे की बात साबित हो सकती है और संभव है कि छोटे समुदाय हाशिए पर खिसकते चले जाएँ। ऐसे में अल्पसंख्यक समुदायों को बहुसंख्यक समुदायों के सांस्कृतिक वर्चस्व की आशंका से बचाने के लिए सुरक्षात्मक प्रावधानों की ज़रूरत पड़ती है। पृष्ठ अट्ठासी। ये प्रावधान उन्हें भेदभाव और नुकसान की आशंका से भी बचाते हैं। कुछ खास परिस्थितियों में छोटे समुदाय अपने जीवन, संपत्ति और कुशल क्षेम के बारे में असुरक्षित भी महसूस कर सकते हैं। असुरक्षा की ये भावना तब और बढ़ सकती है जब अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक समुदायों के संबंध तनावपूर्ण होते हैं। संविधान में इन सुरक्षाओं की व्यवस्था इसलिए की गई है कि हमारा संविधान भारत की सांस्कृतिक विविधता की सुरक्षा तथा समानता व न्याय की स्थापना के प्रति संकल्पबद्ध है। जैसा कि आप अध्याय पाँच में पढ़ चुके हैं, कानून को कायम रखने और मौलिक अधिकारों को साकार करने में न्यायपालिका एक अहम भूमिका निभाती है। अगर किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वो अदालत में जा सकता है। आइए अब इन प्रावधानों की रोशनी में मुसलमानों के संदर्भ में हाशियाकरण को समझें। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, अल्पसंख्यकों के लिए हमें सुरक्षात्मक प्रावधानों की क्यों ज़रूरत है? इस पृष्ठ पर दाईं ओर बीच में शीर्षक लिखा गया है, मुसलमान और हाशियाकरण। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की आबादी में मुसलमानों की संख्या 14.2 प्रतिशत है। उन्हें हाशियाई समुदाय माना जाता है, क्योंकि दूसरे समुदायों के मुकाबले उन्हें सामाजिक आर्थिक विकास के उतने लाभ नहीं मिले हैं। विभिन्न स्रोतों से ली गई इन तीनों सारणियों से पता चलता है कि मूलभूत सुविधाओं, साक्षरता और सरकारी नौकरियों के हिसाब से मुस्लिम समुदाय की स्थिति कैसी है।
यहाँ दी गई तीनों सारणियों को पढ़कर बताइए कि वे मुस्लिम समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति के बारे में क्या कहती हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शीर्षक के रूप में सबसे ऊपर लिखा गया है, मूलभूत सुविधाएँ 2008-2009। उसके नीचे चार शीर्षक लिखे गए हैं। धार्मिक समुदाय, पक्का घर, बिजली, नल का पानी। धार्मिक समुदाय के नीचे सबसे पहले लिखा गया है हिंदू। उसके सामने पक्का घर के नीचे लिखा गया है पैंसठ दशमलव चार। बिजली के नीचे लिखा गया है पचहत्तर दशमलव दो। नल का पानी के नीचे लिखा गया है तैंतालीस दशमलव सात। इसी तरह धार्मिक समुदाय के नीचे दूसरे कॉलम में मुस्लिम लिखा गया है और उसके सामने लिखा गया है पक्का घर तिरसठ दशमलव आठ, बिजली सड़सठ दशमलव पाँच, नल का पानी पैंतीस दशमलव आठ। ईसाई समुदाय के सामने लिखा गया है पक्का घर उनहत्तर दशमलव तीन, बिजली छियासी दशमलव दो, नल का पानी अड़तालीस दशमलव शून्य। इसी तरह से सिख समुदाय के सामने लिखा गया है पक्का घर इक्यानवे दशमलव तीन, बिजली छियानवे दशमलव शून्य, नल का पानी उनचास दशमलव तीन। इसका स्रोत है India human development report 2011 toward social inclusion, Oxford University Press for Institute of Applied Man Power Research, योजना आयोग, भारत सरकार, नई दिल्ली, पृष्ठ 346, तीन सौ नवासी, तीन सौ बानवे। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे गुलाबी रंग के अक्षरों में एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, इनमें से कौन से समुदायों को मूलभूत सुविधाएँ सबसे ज़्यादा और सबसे कम उपलब्ध हैं? पृष्ठ नवासी। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, दो, विभिन्न धर्मों में साक्षरता दर 2011 प्रतिशत, कुल चौहत्तर प्रतिशत, हिंदू तिरसठ प्रतिशत, मुस्लिम सत्तावन प्रतिशत, ईसाई चौहत्तर प्रतिशत, सिख सड़सठ प्रतिशत, बौद्ध इकहत्तर प्रतिशत, जैन छियासी प्रतिशत। स्रोत भारत की जनगणना 2011 इसके नीचे गुलाबी रंग के अक्षरों में एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, किन समुदायों की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा और सबसे कम है?
इसके नीचे एक और गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। सबसे ऊपर लिखा गया है, क्रमांक तीन, सरकारी नौकरियों में मुसलमानों का प्रतिशत। शीर्षक आबादी, उसके नीचे लिखा गया है तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत। भारतीय प्रशासनिक सेवा अर्थात आईएएस तीन प्रतिशत, भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस चार प्रतिशत, भारतीय विदेश सेवा आईएफएस एक दशमलव आठ प्रतिशत, केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्रीय इकाइयाँ पीएसयू तीन दशमलव तीन प्रतिशत, राज्य स्तरीय पीएसयू दस दशमलव आठ प्रतिशत, बैंक एवं रिजर्व बैंक दो दशमलव दो प्रतिशत। स्रोत भारत में मुस्लिम समुदाय की सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक स्थिति, प्रधानमंत्री की उच्च स्तरीय समिति की रिपोर्ट 2006। इस बक्से के नीचे गुलाबी रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, ये आंकड़े क्या बताते हैं? इस बात को ध्यान में रखते हुए कि मुसलमान विकास के विभिन्न संकेतकों पर पिछड़े हुए हैं, सरकार ने 2005 में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। न्यायमूर्ति राजिंदर सच्चर की अध्यक्षता में बनाई गई इस समिति ने भारत में मुस्लिम समुदाय की सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थिति का जायजा लिया। रिपोर्ट में इस समुदाय के हाशियाकरण का विस्तार से अध्ययन किया गया है। समिति की रिपोर्ट से पता चलता है कि विभिन्न सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक संकेतकों के हिसाब से मुसलमानों की स्थिति अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जैसे अन्य हाशियाई समुदायों से मिलती जुलती है। उदाहरण के लिए सात से सोलह साल की उम्र के मुस्लिम बच्चे अन्य सामाजिक धार्मिक समुदायों के बच्चों के मुकाबले औसतन काफी कम साल तक ही स्कूली शिक्षा ले पाते हैं। पृष्ठ छप्पन। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे नीले रंग के अक्षरों में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, सच्चर समिति रिपोर्ट में दिए गए शिक्षा संबंधी आंकड़ों को पढ़िए। नीले रंग के बिंदु के सामने लिखा गया है, छह से चौदह साल की उम्र के 25 प्रतिशत बच्चे या तो कभी स्कूल नहीं गए या स्कूल छोड़ चुके हैं। किसी भी सामाजिक धार्मिक समुदाय के मुकाबले ये संख्या बहुत बड़ी है। पृष्ठ अट्ठावन। क्या आपको लगता है कि इस स्थिति से निपटने के लिए विशेष प्रावधान करना जरूरी है?
इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे इसी विषय पर बातचीत को आगे बढ़ाते हुए लिखा गया है, मुसलमानों के आर्थिक व सामाजिक हाशियाकरण के कई पहलू हैं। दूसरे अल्पसंख्यकों की तरह मुसलमानों के भी कई रीति रिवाज और व्यवहार मुख्य धारा के मुकाबले काफ़ी अलग हैं। सब नहीं, लेकिन कुछ मुसलमानों में बुरखा, लंबी दाढ़ी और फैज टोपी का चलन दिखाई देता है। पृष्ठ नब्बे। बहुत सारे लोग सभी मुसलमानों को इन्हीं निशानियों से पहचानने की कोशिश करते हैं। इसी कारण अक्सर उन्हें अलग नज़र से देखा जाता है। कुछ लोग मानते हैं कि वे हम बाकी लोगों जैसे नहीं हैं। अक्सर यही सोच उनके साथ गलत व्यवहार करने और भेदभाव का बहाना बन जाती है। कक्षा सात में आपने पढ़ा था कि किस तरह अंसारी परिवार को किराए पर मकान ढूँढने में मुश्किल आ रही थी। मुसलमानों के इसी सामाजिक हाशियाकरण के कारण कुछ स्थितियों में वे जिन इलाकों में पहले से रहते आए हैं, वहाँ से निकलने लगे हैं, जिससे अक्सर उनका गेटोआइजेशन होने लगता है। कभी-कभी यही पूर्वाग्रह घृणा और हिंसा को जन्म देता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। इसमें प्रदर्शन करती हुई कुछ मुस्लिम महिलाएँ दिखाई गई हैं। उनके हाथ में एक तख्ती है, जिस पर अंग्रेज़ी में लिखा गया है, stop attack on Muslims women's rights. इस फ़ोटो के नीचे लिखा गया है, मुस्लिम महिलाएँ भारत में महिला आंदोलन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रही हैं। इस पृष्ठ पर बीच में पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की गई है। लिखा गया है, मैं एक मुस्लिम बहुल क्षेत्र में रहती हूँ। कुछ दिन पहले रमज़ान के दौरान वहाँ कुछ गड़बड़ी हुई जिसने जल्दी ही सांप्रदायिक रूप ले लिया। मैं और मेरा भाई पड़ोस में ही इफ्तार की एक दावत में गए थे। मैंने परंपरागत कपड़े यानी सलवार कमीज पहनी थी। मेरा भाई शेरवानी पहने था। घर लौटने पर हमें कहा गया कि हम अपने कपड़े बदलकर जीन्स और टी शर्ट पहन लें। अब जबकि सब कुछ ठीक है तो मुझे हैरत होती है कि हमें कपड़े बदलने के लिए क्यों कहा गया और मुझे ये बात अजीब क्यों नहीं लगी। क्या हमारे पहनावे से हमारी पहचान पता चल जाती है और क्या यही पहचान सारे खतरों और भेदभाव की जड़ है?
एनी ए फारूकी। इस पृष्ठ पर नीचे गुलाबी रंग के अक्षरों में एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा गया है, उपरोक्त निबंध आपकी ही उम्र की एक बच्ची ने लिखा है। आपकी राय में वो क्या कहने का प्रयास कर रही है? इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से के नीचे लिखा गया है, इस अध्याय के उपरोक्त भाग में हमने देखा कि मुसलमानों के आर्थिक और सामाजिक हाशियाकरण के बीच गहरा संबंध है। इसी अध्याय में पीछे आपने आदिवासियों की स्थिति के बारे में भी पढ़ा। सातवीं कक्षा में आप भारत में औरतों की असमान स्थिति के बारे में पढ़ चुके हैं। इन सारे समूहों के अनुभवों से पता चलता है कि हाशियाकरण एक जटिल परिघटना है जिससे निपटने के लिए कई तरह की रणनीतियों, साधनों और सुरक्षाओं की ज़रूरत है। इसका मतलब है कि संविधान द्वारा परिभाषित अधिकारों और इन अधिकारों को साकार करने वाले कानूनों व नीतियों की रक्षा में हम सभी की बराबर ज़िम्मेदारी बनती है। इनके बिना न तो हम उस विविधता की रक्षा कर पाएँगे जो हमारे देश को एक अनूठी छटा देती है और न ही समानता के प्रति राज्य की प्रतिबद्धता को साकार कर पाएँगे। पृष्ठ इक्यानवे, निष्कर्ष। इस अध्याय में हमने ये समझने का प्रयास किया है कि हाशियाई समुदाय होने का क्या मतलब होता है। हमने विभिन्न हाशियाई समुदायों के अनुभवों के ज़रिए इस बात को समझने का प्रयास किया है। इन समुदायों के हाशिए पर रह जाने के अलग-अलग कारण हैं। प्रत्येक समुदाय इसको अलग-अलग तरह से महसूस भी करता है। हमने ये भी देखा है कि हाशियाकरण का संबंध अभाव, पूर्वाग्रह और शक्तिहीनता के एहसास से जुड़ा हुआ है। हमारे देश में कई और भी हाशियाई समुदाय हैं। दलित भी इसी तरह का एक समुदाय है। इस समुदाय के बारे में हम अगले अध्याय में विस्तार से पढ़ेंगे। हाशियाकरण से कमज़ोर सामाजिक हैसियत ही नहीं पैदा होती, बल्कि शिक्षा व अन्य संसाधनों तक पहुँच भी बराबर नहीं मिल पाती है। इसके बावजूद हाशियाई समुदायों का जीवन भी बदला जा सकता है और बदलता है। कोई भी हमेशा एक ही तरह से हाशिए पर नहीं रहता। अगर हम हाशियाकरण के इन उदाहरणों पर ध्यान दें तो पाएँगे कि इन दोनों समुदायों के पास भी संघर्ष और प्रतिरोध का एक लंबा इतिहास रहा है। हाशियाई समुदाय अपनी सांस्कृतिक विशिष्टता को बनाए रखना चाहते हैं और साथ ही अधिकारों, विकास व अन्य अवसरों में बराबर का हिस्सा चाहते हैं। अगले अध्याय में आप जानेंगे कि विभिन्न समूहों ने इस हाशियाकरण का सामना किस तरह किया है।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर एक बच्चे का चित्र दिखाया गया है, जिसके हाथ में एक स्लेट है और उसके नीचे लिखा गया है, सच्चर समिति रिपोर्ट ने मुसलमानों के बारे में प्रचलित दूसरी गलतफहमियों को भी उजागर कर दिया है। आमतौर पर माना जाता है कि मुसलमान अपने बच्चों को सिर्फ़ मदरसों में भेजना चाहते हैं। आंकड़ों से पता चलता है कि केवल चार प्रतिशत मुसलमान बच्चे मदरसों में जाते हैं। मुसलमानों के छियासठ प्रतिशत बच्चे सरकारी और तीस प्रतिशत बच्चे निजी स्कूलों में पढ़ रहे हैं। बानवे। अभ्यास। एक। हाशियाकरण शब्द से आप क्या समझते हैं? अपने शब्दों में दो तीन वाक्य लिखिए। दो। आदिवासी लगातार हाशिए पर क्यों खिसकते जा रहे हैं? दो कारण बताइए। तीन। आप अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा के लिए संवैधानिक सुरक्षाओं को क्यों महत्वपूर्ण मानते हैं? इसका एक कारण बताइए। चार। अल्पसंख्यक और हाशियाकरण वाले हिस्से को दोबारा पढ़िए। अल्पसंख्यक शब्द से आप क्या समझते हैं? पाँच। आप एक बहस में हिस्सा ले रहे हैं, जहाँ आपको इस बयान के समर्थन में तर्क देने हैं कि मुसलमान एक हाशियाई समुदाय है। इस अध्याय में दी गई जानकारियों के आधार पर दो तर्क पेश कीजिए। छह, कल्पना कीजिए कि आप टेलीविज़न पर 26 जनवरी की परेड देख रहे हैं। आपकी एक दोस्त आपके नज़दीक बैठी है। वो अचानक कहती है, इन आदिवासियों को तो देखो, कितने रंग बिरंगे हैं, लगता है सदा नाचते ही रहते हैं। उसकी बात सुनकर आप भारत में आदिवासियों के जीवन से संबंधित क्या बातें उसको बताएँगे? उनमें से तीन बातें लिखें। सात, चित्रकथा पट्ट में आपने देखा कि हेलेन होप आदिवासियों की कहानी पर एक फ़िल्म बनाना चाहती है। क्या आप आदिवासियों के बारे में एक कहानी बनाकर उसकी मदद कर सकते हैं? आठ, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि आर्थिक हाशियाकरण और सामाजिक हाशियाकरण आपस में जुड़े हुए हैं? क्यों? पृष्ठ तिरानवे, शब्द संकलन, ऊंच नीच, व्यक्तियों या चीज़ों की एक क्रमिक व्यवस्था। आमतौर पर ऊंच नीच की सीढ़ी के सबसे निचले पायदान पर वे लोग होते हैं जिनके पास सबसे कम ताकत है। जाति व्यवस्था ऊंच नीच की व्यवस्था है जिसमें दलितों को सबसे नीचे माना जाता है। गेटोआइजेशन ये शब्द आमतौर पर ऐसे इलाके या बस्ती के लिए इस्तेमाल होता है जिसमें मुख्य रूप से एक ही समुदाय के लोग रहते हैं। गेटोआइजेशन इस स्थिति तक पहुँचने वाली प्रक्रिया को कहा जाता है।
यह प्रक्रिया विभिन्न सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक कारणों पर आधारित हो सकती है। भय या दुश्मनी भी किसी समुदाय को एकजुट होने के लिए मजबूर कर सकती है, क्योंकि अपने समुदाय के लोगों के बीच रहने पर उन्हें ज़्यादा राहत मिलती है। इस समुदाय के पास आमतौर पर वहाँ से निकल पाने के ज़्यादा विकल्प नहीं होते हैं, जिसके कारण वो शेष समाज से कटता चला जाता है। मुख्य धारा। कायदे से किसी नदी या जलधारा के मुख्य बहाव को मुख्य धारा कहा जाता है। इस अध्याय में ये शब्द एक ऐसे सांस्कृतिक संदर्भ के लिए इस्तेमाल हुआ है, जिसमें वर्चस्वशाली समुदाय के रीति रिवाजों और प्रचलनों को ही सही माना जाता है। इसी क्रम में उन लोगों या समुदायों को भी मुख्य धारा कहा जाता है, जिन्हें समाज का केंद्र माना जा रहा है, जैसे बहुधा शक्तिशाली या वर्चस्वशाली समूह। विस्थापित, ऐसे लोग जिन्हें बाँध, खनन आदि विशाल विकास परियोजनाओं की जरूरतों को पूरा करने के लिए जबरन उनके घर बार से उजाड़ दिया जाता है। कुपोषित, ऐसा व्यक्ति जिसे पर्याप्त भोजन या पोषण नहीं मिलता। इसी के साथ इस पुस्तक का अध्याय यहाँ समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग तनु गुप्ता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.